तू माना क्यों नहीं है? सौधा कोई बुरा नहीं था? साले को आज नहीं तो कल 35 के 50 करना ही पड़ते हैं हम दोनों फिर से दंगय में आ जाते हैं बाबा और नवाब का जवाब नहीं है किसी के पास मैं तुझ से कह चुक हूँ नवाब कि मैं सानी के लिए काम नहीं करूँगा इसमें बुरा क्या है बाबा? कल तक जो हम लोग अंकल के लिए करते थे आज सानी के लिए कर लेते वो हरामजादा उल्लू का पठा आज तेरा बॉस बन गया हैं नवाब उस हरामजादे के लिए कौन लोटना चाता है? बाबा बाबा मैं हमारी बात कर रहा था तेरे बारे में तो मुझे पता नहीं लेकिन मेरा फैसला मैं तुझे सुना चुक है नवाब ये तेरा मेरा क्या होता है बाबा हमारे बीच हर फैसला हमारा होता था फैसला हमारा होता था लेकिन कीमत कीमत सिर्फ मैंने चुक है यह नवाब मेरी मां मेरी मुखबत सब चिन गई मुझसे एक भाई रहे गया है मैं उसे खोना नहीं चाहता और मैं बाबा मैं तरह कुछ भी नहीं तू तू मेरी चान है नवाब लेकिन तू जानता है कि मैं अपने भाई के लिए अपनी चान भी कुरबान करसकता हूं कर जा रहा है नवाब अब तेरे रास्ति में मेरा घर नहीं पढ़ता बाबा मैं समझता था नवाब कि कोई समझे या न समझे तू मुझे ज़रूर समझेगा तेरे पास तो भाई था, मा थी, निशा थी, सब कुछ था लेकिन मेरा तो इस दुनिया में कोई नहीं था फिर भी कभी मैंने आपने आपको अकेला नहीं समझा क्योंकि तू मेरे साथ था, तू ही मेरी दुनिया थी बाबा तू समझता क्यों निवाब, मेरी दुनिया मेरा भाई है भाई एक इत्फाक होता है बाबा, एक खुन का रिष्टा होता है जिसे हम चुनते नहीं, हमें कबूल करना पड़ता है लेकिन दोस्त, दोस्त हम चुनते हैं, अपनी मर्दी से, अपनी पसंद से, अपनी खुशी से हम दोनों ने एक दुसरे को चुना था बाबा और आज, आज तुने अपने भाई को चुन लिया लेकिन एक बात याद रखना एक दिन, एक दिन यहीं लंगना दोस्त तेरे काम आएगा बाबा